रेलवे ग्रुप डी का जो दोस्तों आपने एग्ज़ाम दिया था, उसका रिज़ल्ट एक हफ़्ता या दस दिन के अंदर दोस्तों आपका क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है मेरे भाई? रिज़ल्ट आने के बाद आपको तीस दिन के अंदर दोस्तों आपका फ़िज़िकल आपका लेना शुरू हो जाएगा, ठीक है? आज मैं इस वीडियो में बात करूँगा कि रेलवे ग्रुप डी का फ़िज़िकल, ठीक है? क्योंकि आपको पता है दोस्तों मैं फ़िज़िकल पे वीडियो बनाता हूँ, फ़िज़िकल का लिए मैं स्पेशलिस्ट हूँ, ठीक है? तो रेलवे ग्रुप डी का फ़िज़िकल जो एक किलोमीटर मांगा है और सौ मीटर वज़न उठा के मांगा है, तो उसको किस तरह आप बीस दिन में कंप्लीट कर सकते हो। हाँ दोस्तों, ज्यादा दिन इसमें नहीं देना है, ये कोई बड़ा आर्मी का रेस नहीं है, कोई पांच किलोमीटर फुल मैराथन मैराथन नहीं। आपको पता है मेरे बारे में दोस्तों, मैंने कितनी सारी आर्मी की रेस क्वालिफाई की है, टेरिटोरियल आर्मी की भी रेस मैंने एक्सीलेंट भी मारी है दोस्तों, ठीक है। मैंने एसएससी जीडी की भी रेस निकाली हुई है, दस किलोमीटर भी मैं दौड़ा हूं दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि बीस दिन के अंदर दोस्तों आप आओ, बीस दिन के अंदर ट्रेनिंग लेके आप दोस्तों अपना रेलवे ग्रुप डी का फिजिकल पास करके जा सकते हो। अगर आप दोस्तों ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो गांधी मैदान पटना में गेट नंबर दस के सामने सेंटर पे मैं, मैं ट्रेनिंग देता हूं दोस्तों, ये नंबर पे कॉल करके आप दोस्तों आ सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। जय हिंद भाइयों, मैं फिजिकल ट्रेनर शिवा और आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने FITNESS FORCE ACADEMY में, ठीक है। तो रेलवे ग्रुप डी का जो रिजल्ट है दोस्तों, ठीक है, आपको जैसा पता है एक हफ्ता दस दिन के अंदर देगा। रिजल्ट जैसे ही आएगा तो आपको मात्र दोस्तों एक महीना मतलब तीस दिन के अंदर आपको टाइम मिलेगा, बीस से तीस दिन टाइम मिलेगा, उसी में आपको दोस्तों आपका फिजिकल बनाना है, ठीक है मेरे भाई। अगर दोस्तों जो आदमी फैट है, जिसके, जिसका फिटनेस सही नहीं है, जो ज्यादा मोटा है, ठीक है मेरे भाई, उसको दोस्तों अभी से ही हल्का हल्का लग जाना जाना चाहिए। जिसको आंसर की देख के लग रहा है कि मेरा रिजल्ट लगता है आ जाएगा, अगर दोस्तों माइनस पॉइंट भी आपका उम्मीद है कि मेरा रिजल्ट आ जाएगा, तो दोस्तों अगर जिसका फैट है, जो फिटनेस है उसका कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिसका फैट है दोस्तों अभी से ही लग जाओ, ठीक है मेरे भाई। अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, लोग पूछते हैं कि फिजिकल है सर, मेरा फिजिकल कहां पे पड़ेगा, तो जिस बोर्ड से आपने अप्लाई किया है, जिस जोन से दोस्तों आपने अप्लाई किया है, उसी जोन में आपका दोस्तों फिजिकल होगा, कहीं आपको बाहर भेजेगा नहीं, पहला। दूसरा पॉइंट दोस्तों, कितने बंदों को फिजिकल के लिए बुलाएगा, तो दोस्तों तीन गुना, जिस मान लो कि टोटल वैकेंसी कितनी है, एक लाख समथिंग कुछ टोटल वैकेंसी है, आपको पता ही होगा, तो उसका तीन गुना जोड़ लो, तीन लाख समथिंग टोटल फिजिकल बंदों को बुलाया जाएगा मेरे भाई। ये एक बात हमेशा याद रखना, ठीक है। दूसरा पॉइंट, मान लो कि किसी तो जिस जोन में कितनी वैकेंसी, मान लो आपके जोन में छह हजार है, आपके बोर्ड में छह हजार है, या किसी के बोर्ड में पांच हजार, तो उसका तीन गुना कर लो, पांच हजार है तो पंद्रह हजार बंदों को बुलाएगा, छह हजार है तो अठारह हजार बंदों को मेरे भाई वहां फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। एक बात याद रखना दोस्तों, ठीक है, वो फिजिकल के लिए सेलेक्ट करने के लिए नहीं बुलाएगा, वो आपको दोस्तों डिस्क्वालीफाई करने के लिए बुलाएगा। लेकिन दोस्तों आपकी मेहनत, आपका लगन, आपका जुनून मेरे भाई, जितना मेहनत आपने रिटर्न में किया है ना, ठीक है दोस्तों, उसका हल्का मेहनत आपको दोस्तों फिजिकल में देना होगा, ठीक है मेरे, और रेगुलरिटी कंटिन्यूटी ग्राउंड पे रहना होगा, ठीक है मेरे भाई। मैंने फिजिकल किया, मुझे पता है, मजाक में ऐसा मत सोचना कि अगला बार आएगा तो फिर देख लेंगे, इस बार छोड़ देते हैं मेरे भाई। ये मोदी का गवर्नमेंट है, ठीक है, ये बीजेपी है, अगला बार पता नहीं इसको प्राइवेट सेशन कर दे या फिर तीन साल कर दे, इसमें भी क्या, क्या कर दे। तो अगर जिसको गोल्डन चांस मिला है, भगवान ने आपको, आपकी मेहनत ने, आपके माँ बाप के आशीर्वाद ने आपको एक सीट दिया है ना दोस्तों, तो अभी मेहनत करके इसको बुक कर लो, ठीक है, इसको वेटिंग लिस्ट में मत डालो, अभी के अभी बुक कर लो, जग जाओ, सोने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है? और दूसरे पे फोकस मत करो अभी। अगर आपको लगता है कि रिज़ल्ट आ जाएगा तो फिर ऐसा नहीं कि अच्छा वो भी दस दिन बाद एग्ज़ाम है तो हल्का फुल्का दौड़ भी ले और हल्का फुल्का पढ़ाई भी कर ले, ऐसा नहीं होगा। आपको दोस्तों फ़िज़िकल पे फोकस करना पड़ेगा, मज़ाक में नहीं, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, ठीक है? ठीक है दोस्तों, आपका मान लो कि चार पंद्रह दिया एक हज़ार मीटर, तो दोस्तों चार के अंदर हमको मार के जाना है और मैं मराऊँगा, ऐसा नहीं मैं मैं हूँ, मैं आपको फिजिकल कंप्लीट कराऊँगा। तो दोस्तों यहाँ पे बात हो तीन गुना बुलाया जाएगा। अब मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ कि आपका दोस्तों फिजिकल में क्या मांगा है। देखो सबसे पहले दोस्तों वजन लेके 100 मीटर तक चलना है, आपका दो मिनट दोस्तों लगभग आपका टाइम मिलेगा, ठीक है। जैसे कि टेबल रखा होगा एक टेबल पे दोस्तों आपका वजन होगा 35 केजी तक, और 35 केजी दोस्तों आपका वजन किसी तरह उठा के आपको 100 मीटर बस चलना है। मतलब आप दौड़ना नहीं, एक बात तो याद रखना, बहुत सारे बच्चे यहाँ गलती करेंगे कि दौड़ के जाएँगे, भाई अगर आप चल के भी दो मिनट में आराम से निकाल लोगे, ठीक है दोस्तों। हम लोग का दोस्तों एक ग्यारह एक बारह तक हम लोग सौ मीटर दौड़ के घुस जाते हैं, तो आपको दो मिनट टाइम दिया है, आराम से दोस्तों लंबा स्टेप है, आराम से उसमें जा सकते हो। लेकिन दोस्तों उस बोड़ा को गिराना नहीं है, ठीक है। जो कट्टा रहता है उसमें जो रेत भरी हुई थी, बालू भरा होता है, उसको दोस्तों गिराना नहीं, गिराओगे तो डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, ठीक है मेरे भाई। किसी तरह कंधे पे ले लो या यहाँ पे ले लो, ठीक है। सबसे अच्छा है कंधा पे ले लो, कंधा सबसे बढ़िया अच्छा जगह है यहाँ पर रखने के लिए कट्टे को, ठीक है मेरे भाई। उसके बाद दोस्तों आपका एक हजार मीटर का रेस होगा, एक हजार मीटर का जो रेस होगा दोस्तों आपका चार पंद्रह टाइम देगा यहाँ पे, ठीक है। आराम से दोस्तों इसमें कोई बड़ी बात नहीं है यार, ये, ये एक हजार मीटर एक किलोमीटर कोई बड़ी बात नहीं है, मैं बता रहा हूँ नॉर्मल है, ठीक है दोस्तों। यहाँ तो सोलह सौ मीटर दोस्तों पांच डाउन मारते हैं, चार बीस चार पैंतालीस मारने वाले मारते हैं, आप आराम से मार दोगे, ठीक है। आप फिजिकल का सेक्टर नहीं है, लेकिन दोस्तों आई है ना सामने है, तो अब इसमें भी थोड़ा सा सीख लो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, ठीक है, बिना इंजरी बिना चांस के ज्यादा मेहनत नहीं करना है। एक बात हमेशा याद, गधों वाला मेहनत नहीं करना है, आप पढ़े लिखे हो, ठीक है, घोड़ों वाला टेक्निक का मेहनत करना है। गधा सबसे ज्यादा मेहनत करता है ईंट भट्टों पे, लेकिन उसको घोड़े के रेस पे कभी नहीं दौड़ाया जाता, हमेशा याद रखना, ठीक है। आप गधे की तरह मेहनत कर रहे हो, कहीं इंजरी हो गया, मान लो कि नी पेन हो गया या थाई पेन हो गया या, या काफ मसल में खिंचाव आ गया या क्रैम्प आ गया थाई में, ठीक है, तो दोस्तों आप एक हजार तो मीटर पांच सौ मीटर दौड़ना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि मेहनत तो करना है, लेकिन एक टेक्निक के साथ मेहनत करना है, ठीक है मेरे भाई, जो हम कराते हैं टेक्निक के साथ मेहनत, ठीक है मेरे भाई। यहाँ पर लड़कों का जैसे मैंने बता दिया दोस्तों कि आपको 35 केजी वजन है, 100 मीटर का टाइमिंग है, दो सौ मीटर का डिस्टेंस है दो मिनट। रेस है जो तो एक किलोमीटर भागना है दोस्तों, चार पंद्रह में ही आराम से भाग जाओगे। अब यहाँ पर दोस्तों गर्ल्स की बात करते हैं, तो गर्ल्स का जो वजन है दोस्तों 20 केजी, वजन घटा दिया गया है गर्ल्स का, ठीक है। दो मिनट इसका टाइम सेम है और सौ मीटर दिया गया है, ठीक है मेरे भाई।
दो मिनट में सौ मीटर करना है बीस के जी वज़न के साथ गर्ल्स का, ठीक है? ये भी एकदम आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें यार। ये बहुत मुझे हल्का लग रहा है और मुझे भरोसा, अपने अंदर भरोसा है भाई कि मैं जी जो बंदा है ना बीस दिन के अंदर कंप्लीट करा के चल जाऊँगा। ठीक है, जिसका फिटनेस नहीं है उसका पाँच छह दिन एक्स्ट्रा लग सकता है। एक अलग डाइट चार्ट बना के दूँगा जिसका फिटनेस सही नहीं है कि आपको ये ये पूरे दिन में खाना है और सुबह शाम दोस्तों आपको गांधी मैदान में वर्कआउट होगा। हर तरीका सुविधा मिलेगा दोस्तों, स्टेयर वर्कआउट, सीढ़ी का वर्कआउट भी मिलेगा, रेत का बालू का भी वर्कआउट मिलेगा दोस्तों, आपका ट्रैक भी मिलेगा, आपका दोस्तों नॉर्मल हर एक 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 चीज एक टेक्निक के साथ, शेड्यूल के साथ आपको बताऊंगा दोस्तों, ठीक है मेरे भाई। अब दोस्तों यहाँ पर तो लड़कियों का हो गया वजन वाला, ठीक है। अब दोस्तों जो अब क्या बोलते हैं कि हाँ रेस का, रेस का जो दोस्तों आपको मिलेगा पाँच चालीस मिलेगा दोस्तों एक किलोमीटर, ठीक है। पाँच चालीस दोस्तों आपको एक किलोमीटर आपका मिलेगा रेस का लड़कियों के लिए, ठीक है। बहुत सारे इसमें कमेंट करेंगे सर हाइट नापेगा या वजन ये होगा या लॉन्ग जंप हाई जंप, ऐसा कुछ नहीं होगा। यही दो चीज होगा आपका, एक वजन उठा के भागना है और एक दोस्तों रेस भागना है, ठीक है मेरे भाई। अब 20 दिन में कंप्लीट कैसे करना है आपको, सबसे इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ 20 दिन में कंप्लीट कैसे करना है आपको। दोस्तों एक शेड्यूल रखना होगा, ठीक है। जैसे दोस्तों पहले बता लॉन्ग रनिंग पे ध्यान देना होगा। मान लो कि आपका फिटनेस सही नहीं है तो आप दोस्तों स्प्रिंट स्ट्राइड मारने की कोशिश भी मत करना, ठीक है। आपसे जितना होता है लॉन्ग रनिंग पे ध्यान दो, पांच किलोमीटर, दो किलोमीटर, एक किलोमीटर। अब दोस्तों मान लो कि किसी बंदे से एक किलोमीटर भी नहीं होता है, तो मान लो दोस्तों एक ट्रैक है इस तरह का, ठीक है, ये मान लो कि ट्रैक है, ठीक है। तो दोस्तों यहां से वहां तक दौड़ो, जैसे अपना स्पीड से दौड़ो, और यहां से यहां तक चलो, मतलब 100 मीटर दौड़ो 50 मीटर चलो, 100 मीटर दौड़ो 50 मीटर चलो, जो भी स्पीड के साथ, आपका इस खुद का स्पीड होना चाहिए। जरूरी नहीं दोस्तों कि फुल फुल स्पीड के साथ दौड़ना है। इस इस तरह करके रेगुलरिटी सुबह शाम आओ। और दोस्तों अगर आप कमजोर हो, आपसे नहीं हो रहा है, तो अपने ट्रेनर को बोलो कि एडवांस टाइम दे। जैसे हम लोग हम बच्चों को एडवांस टाइम देते हैं, जो ट्रेनर जो कमजोर बच्चा है, ठीक है, वो दोस्तों आप बारह एक बजे बुलाओ, उसको दो बजे बुलाओ और उसको फिटनेस पे काम करवाओ अपने, ठीक है, वजन घटाने पे काम करवाओ मेरे भाई, ये बात याद रखना, ठीक है। आपका जो फिजिकल है दोस्तों आपका प्रॉपर्टी है, सब कुछ बिक जाएगा, आपका शरीर बॉडी आपका साथ देगा शरीर, ये बात याद रखना, ठीक है। तो एक शेड्यूल से लॉन्ग रनिंग करो, उसके बाद दोस्तों मान लो कि आपका फिटनेस सही होगा, रनिंग सही होगा, तो हल्का फुल्का दोस्तों आप स्प्रिंट भी मरवाओ, ठीक है, स्प्रिंट नहीं रेपिटेशन स्ट्राइड मरवाओ, ठीक है, हल्का फुल्का। और जूता एक बढ़िया किस्म का रख लेना मेरे भाई, ठीक है। तो एक उसके बाद दोस्तों हिल ट्रेनिंग कराओ और एक डाइट चार्ट बनवा लो बढ़िया, और एक सुबह शाम रेगुलरिटी कंटिन्यूटी रहो। पहला शेड्यूल से करो, ठीक है। दूसरा दोस्तों डाइट मेंटेन करो बढ़िया चार्ट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आप अगर आप फर्स्ट, तीसरा दोस्तों अगर आप फर्स्ट बार में हो तो लॉन्ग रनिंग पे ज़्यादा ध्यान दो। चौदह तो नहीं हो रहा तो आपको दोस्तों क्या करना है, आपका जैसे बताया कि पैदल भी चलना है, साथ में रनिंग भी करना है, ठीक है। और कोशिश करना है दोस्तों कि किसी के बंदा को साथ पकड़ के चलने के लिए, ठीक है मेरे भाई। हाँ, बीस पच्चीस दिन तीस दिन आपको टाइम मिलेगा, इसी में आपको कंप्लीट करना है। आना चाहते हो दोस्तों एकेडमी तो आ सकते हो गांधी मैदान पटना फोन करके। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।